हर महादेव, आप सभी का स्वागत है। कैसे हैं आप सब? मैं आशा करती हूं दर्शकों आप सभी स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। दर्शकों, होली के दिन होलिका दहन के समय पर पत्नी के साथ मिलकर यदि आप इन उपायों को करते हैं तो आपको मनचाहा फल अवश्य ही प्राप्त होता है। होली का त्यौहार 25 मार्च को मनाया जाएगा। 24 मार्च दिन रविवार को दहन किया जाएगा। ऐसे में इस दिन कई उपाय किए जाते हैं, क्योंकि होलिका दहन की रात को महासिद्धि की रात माना जाता है। इस दिन किए गए सभी काम जीवन पर प्रभाव डालते हैं। इन्हीं में से कुछ उपाय लेकर हम आज आपके समक्ष में आए हैं। आज कुछ ऐसे आपको अचूक से उपाय बताएंगे जिन्हें आप पति पत्नी मिलकर साथ करते हैं तो इसका आपको मनचाहा फल प्राप्त होगा। साथ ही धन संबंधित सभी परेशानियां भी दूर होंगी। लेकिन यह उपाय आपको होलिका दहन की रात को ही करने होंगे। तो चलिए जान लेते हैं कौन से है वह उपाय जिन्हें करना आपके लिए बेहद ही शुभ होगा और इनके इस्तेमाल करने से शुभ शांति के साथ ही लक्ष्मी भी हमेशा आपसे प्रसन्न रहेंगी। इन उपायों को कर आप माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त कर सकते हैं। शास्त्रों में कुछ ऐसे उपाय बताए गए हैं जो होलिका दहन की रात को पति पत्नी को स्वयं साथ में रहकर करना चाहिए और प्रभु भक्ति के मन में लगाना चाहिए। होलिका दहन के दिन पति पत्नी को शारीरिक संबंध नहीं बनाने चाहिए, यह अच्छा नहीं माना जाता है। इस दिन इस चीज़ से परहेज करना चाहिए और ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए, क्योंकि इस दिन ग्रहों की स्थिति उग्र होती है जिसका प्रभाव बच्चों पर देखने को मिलता है। इस दिन आप दोनों मिलकर ब्रह्मचर्य का पालन करें और भगवान लक्ष्मी नारायण का ध्यान करें। ऐसा करने से आपको जीवन में कई तरह के फायदे होते हैं। कहा जाता है कि साल की अंतिम पूर्णिमा होलिका दहन के दिन किया जाता है। इस दिन पति पत्नी को साथ मिलकर देवी लक्ष्मी की साधना करनी चाहिए। यह काफ़ी ज़्यादा शुभ माना जाता है। साथ ही रात्रि में जागरण भी करना चाहिए और देवी लक्ष्मी के मंत्रों का जप करना चाहिए। ऐसा करने से धन से जुड़ी समस्याएं दूर होती हैं और माँ का आशीर्वाद सदैव पति पत्नी पर बना रहता है और जीवन में खुशहाली आती है। इसी दिन पति पत्नी को साथ मिलकर भगवान को भोग लगाना चाहिए। कहा जाता है ऐसा करने से घर में बरकत रहती है। अगर आप ऐसा रोज़ाना नहीं कर पाते हैं तो होली के दिन ज़रूर करें, आपको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा देखने को मिलेगा। आपको पत्नी के साथ मिलकर कुल देवी देवता और भगवान विष्णु को अन्न का भोग लगाना चाहिए। इससे घर में सुख समृद्धि बनी रहती है।
होलिका दहन के दिन पति पत्नी को साथ में शिवलिंग के दर्शन करना चाहिए। शिव जी की मूर्ति की पूजा करें, शिवलिंग पर जल अभिषेक करें, पूजन करें और शिवलिंग पर दोनों मिलकर काली मिर्च अवश्य ही चढ़ाएं। शिवलिंग पर यह उपाय करने से महादेव भी प्रसन्न होते हैं और देवी पार्वती भी प्रसन्न होती है। जीवन मंगलमय होता है। धन्यवाद दर्शकों, मिलते हैं अगले वीडियो में। हर हर महादेव।